फ्रेंड्स, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, वंदन करता हूं। तो आप लोग ये आपका थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि हम लोग किस टॉपिक पर आज बात करने वाले हैं। ये ऐसी कौन सी गलती है जो आपको कभी ज़िंदगी में नहीं करना है, वरना आपको डिग्री तो ले लेंगे लेकिन किसी काम की नहीं रहेगी, ज़िंदगी भर आपको प्रॉब्लम में फेस करना पड़ेगा, रोना पड़ेगा। यहाँ पर एक अभ्यर्थी ने आपके बहुत ही अच्छा, पुष्पेंद्र जी ने, ये यहाँ पर देख सकते हैं आप कि पुष्पेंद्र ठाकुर जी ने एक इतना अच्छा कमेंट किया, बहुत ही अच्छा प्यारा अच्छा कमेंट्स है। तो इनके कमेंट्स को आप पढ़िए, देखिए। सर एक डाउट क्लियर करें, जैसे मैं जनरल कैटेगरी का हूँ और वैसे मैं किसी OBC का लगाता हूँ तो क्या एडमिशन मिलेगा? नीचे फिर लिखा था सर रिप्लाई दीजिए, इम्पॉर्टेंट है। कि इम्पॉर्टेंट नहीं, बहुत ही अच्छा और बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन रहा आपका पुष्पेंद्र जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। इससे सभी अभ्यर्थियों के मन में, जिनके मन में ऐसा चल रहा होगा, उनको भी ये वीडियो के माध्यम से पूरा क्लियरफाई हो जाएगा। क्लियर? इसके लिए आपको बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। तो आइए हम इस बात पर डिस्कस करते हैं। तो इसका डिस्कस क्या होगा कि ये आपका जनरल कैटेगरी हो गई, तीन कैटेगरी होती, चार कैटेगरी आपका जनरल कैटेगरी हो गई, फिर आपका OBC category हो गया, फिर आपका SC category और ST category हो गई। क्लियर? तो आइए इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो यदि आप जनरल के स्टूडेंट हैं तो आपको सीट मिलेगी जनरल वाली, OBC वाली आप सीट नहीं ले सकते। क्लियर? या फिर आप SC की सीट नहीं ले सकते upcatet के अंदर। यदि आपका SC या ST वाला अभ्यर्थी है तो ये आपका जनरल का सीट ले सकता है, ये आपका अभ्यर्थी जनरल की सीट ले सकता है और OBC की भी सीट ले सकता है और SC की तो सीट ले ही सकता है और ST वाला तो उसका बना ही है। क्लियर? फिर आपका यदि OBC का स्टूडेंट है, ये आपका जनरल की सीट भी ले सकता और OBC वाली सीट तो इसकी मिल जाएगी। फिर SC का अभ्यर्थी है, ये आपका जनरल की सीट लेगा ही, OBC की भी सीट ले सकता और SC का सीट तो आपका बना ही है। ST की सीट ये कभी नहीं ले सकते। क्लियर? यदि आप ऐसा कैटेगरी की caste certificate लगा देते हैं, यदि आपका caste certificate लग जाता है तो एडमिशन के समय आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा वहीं पर तुरंत। आपका जो भी अभ्यर्थी होंगे उनका रिजेक्ट हो जाएगा एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन, और वहीं पे उनकी फाइल लॉक कर दी जाएगी, उनको रिजेक्ट करके घर वापस भेज दिया जाएगा। क्लियर? उनका एडमिशन यदि बाय the way मिल भी जाता है तो आप यदि आप यूनिवर्सिटी में आ जाते हैं, किसी भी CSC university में आ जाइए, NDUT, किसी में भी यदि आप पहुंच भी जाते हैं, आपको फिर आपकी स्कॉलरशिप रोक दी जाएगी, आपकी स्कॉलरशिप रोक दी जाएगी, स्कॉलर भी आपका रोक दिया जाएगा। फिर यदि आपको यहाँ से डिग्री भी पूर्णतः मिल जा रही है तो वो डिग्री किसी काम की नहीं रहेगी। इसके लिए आप ना ही आगे अप्लाई कर पाएंगे और ना इसके लिए आपको दंडनीय अपराध है। क्लियर? आपकी डिग्री अमान्य हो जाएगी और साथ में आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। इसके लिए आप लोग ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करेंगे। क्लियर? आप इतना अच्छा मेहनत करके आप एक अच्छी रैंक ला सकते हैं, तो इसके लिए आपको पूरी ज़िंदगी भर रोनी पड़ेगी। I hope इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी डिटेल में समझ में आ गई होगी। तो इसके लिए आप हमारे वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को बिल्कुल प्रेस करके रखिए, आने वाले सभी notification सर्वप्रथम आपको पहुंचे। इसके लिए thank you, thank you, best of luck.